यह का है गुरू? कुछ इसी तरह की बात वारण नसी के लोग उस समय करने लगे जब नीले गगन के तले होट एर बलून ने अपना कबजा जमा लिया था घर की छतों या फिर सडक जहां भी लोग खड़े थे बस वहीं से टक्टकी लगा कर देखने लगे चाई के कुलड हातों के हात में ही रह गई और लोग हैरत भरी निगाहों से बस काशी के आसमान को निहारने लगे क्या बच्चें क्या बुढ़े हर किसी के लिए ये नजारा पिल्कुल नया और अलग था इन नजारों को जिसने भी देखा बस देखता ही रह गया सतरंगी गुबारों से पटा काशी का आसमान महादेव की नगरी में चार चांद लगा रहा है दशाशमेद की आरती असी का सुभह बनारस और उत्तरवाहिनी लहरों को चीरते हुए सूर्य की लालिमा को जिसने भी होट एर बलून में सवार होकर देखा बस उस पल का मुरीद होगी अल सुभा शुरू हुआ होट एर बलून शो जब अपनी रंगत में आया तो गंगा घाटों पर मौजूद लोगों की निगाहें आसमान में ही टिक गए काशी में होट एर बलून शो का बुद्वार से आगाज हुआ और काशी में ये नजारा अगले दो दिनों तक देखने को मिलेगा इन्ही नजारों से आप सभी को रूबरू कराने के लिए हमारे समवादाता सौरभ श्रिवास्तव महदेव की नगरी और प्रधानमंत्री मोदी के संसदिय शेत्र वरनसी पहुँचे और तमाम नजारों को अपने कैमरे में कैद किया चलिए जानते हैं समवादाता सौरभ श्रिवास्तव का होट एर बैलून के सफर पर क्या कुछ कहना है कि नमश्कार में हो सौरफ सिर्वास्ता और इस समय हम हैं हौट एर बैलून पे और यह बैलून कोई और शहर में नहीं वारण असी में धर्म और अधियात की नगरी जहां मंदीरों की दर्शन करने के लिए के लिए लोग आते हैं लेकिन यहां पर मदक्राइट के संक्या को देखते हुए परेक्षबू अको डिल धुए बिभाग की तरफ होट ऑट मेरी रेलोन में शो का अयोजन किया गया है तीन दीवसी शो और इस समय हम हौट एर बैलून तो पर मदें सवारी कर रहे हैं और आपको अपने कैम्रे के माध्यम से लगभबग दो सब तीन सो मीटर उचाइब का दर्शन करा रहे हैं कि तरीके से पर आप सकते हैं कैम्रे के माध्यम से इस समय गयारा अलग-अलग होट-एर बैलून जो है जिस लगातार जो है कासी में परेटकों को बढ़ावा देने के लिए परेटकों को लुभाने के लिए लगातार जो है दूर दराज से सहलानी आते हैं इसे में परेटकों के लिए और इसमें पांसो रुपया टिकट रखा गया है और लगबक एक घंटे की सवारी है लोग काशी दर्सित करेंगे काशी के विभिन इलाकों से होते हुए यह होट एर वैलू आपको ले जाएगा तो कहीं न कहीं यह कह सकते है कि बनार जो है अब वो नजारा काशी में भी देखने को मिल रहा है और परेटक जो है लगाटार इसका लुप उठाते हुए नजर आ रहा है बतादे उत्तरप्रदेश परेटन विभाग और जिला प्रशासन की तरफ से बुद्वार से शुरू किये गए इस आयोजन में कुल 11 गैस के गुबबारे लाए गए है इतना ही नहीं UK, टर्की से 11 पाइलेट्स और उनके क्रू भी आए गए बुद्वार की सुभा राजगाट के पास डोम्रिस सित, तै कारिक्रम स्थल से कुछ हट कर गुबबारों में गैस भड़ना और उन्हें उड़ाना शुरू किया था चलिए जानते हैं इस पर मुख्य परेटन अधिकारी का क्या कुछ कहना है इसके लिए परेटन शाले ने टेंटर किया था और वो करके ही यह कार यहां करा जा रहा है है"? क्योंको मिलेगा अलोग और यह उसके हैं इसके बहुत फास्जनी की अच्छी फोटोग्राफ ले सकते हैं कि बाराणस्ति के लिए पहली बार है पहला वेलन फस्टिगल और अरश में है इंटरेशने बलन फस्टिगल और निस्चीतिय प्रेटन को एक नए आयम देगा जैसे ही होट एर बलून वरनसी की धर्ती से उडान भड़ने लगा लोग खुद बखोद उसकी तरफ खिचे चले गए सिर्फ काशी वासी ही नहीं बलकि दूर दराज से आये परेटन भी होट एर बलून में सबार होकर पूरे काशी को अपनी खुली निकाहों से निहारते हुए नजर आए हमारे संबादाता सौरप श्रिवास्तव भी बिना देर किये परेटकों के पास पहुँचे और उनसे इस सफर का अनुभव पूछा चलिए अब सुनते हैं इस अलग तरीके के आसमानी सफर को लेकर परेटकों का क्या अनुभव रहा मेरा नाम पुनीद घंबीर है और हम यहां पर आए हैं और यह बहुत ही बढ़िया एक्सपिरेंस रहा लाइफ टाइम एक्सपिरेंस अब क्या सकते हैं वह उपर से वारा नसी बहुत सुन्दर नजर आ रहा था काफी उपर हम को बैलून लेकर गया और इस तरह के मेरा नाम अमिद भसीन है मैं उत्तरप्रदेश का रहने वाला हूं गाजयबाद जिले का अच्छा कि देव दिपावली है कल प्लाइट होगी स्राम को यह प्लाइन करेंगा अच्छा लगेगा बनारस में जब एक तरफ रोश्णी होगी और उपर बनारस बहुत ही खूबसूरत लगेगा इन फैक्ट सुबह के टाइम भी बहुत खूबसूरत लग रहा था कि जैसे घाट पे लाइटे मगरा रहती है थोड़ी बाद और साथ में नाव चलती रहती ह जारा देखने में बहुत अच्छा लगता है तो सुबह भी अच्छा लग रहा था और रात को तो जब दिये जलेंगे तो और ही खूबसूरत लगेगा यह पहला मौपत अपने देखा है या इसके पहले भी आपने कभी हमा है और एक अपने आप में एक डिफरेंटी एक्स तो डिरेक्ट एक्सपीरेंस ही रहता है इसमें तो अपने आप में डिफरेंट एक्सपीरेंस है तूरिजम मंत्राले का अच्छा इनिसेटिव है कि उन्होंने यह कारेकरम किया यहां पर जिससे की टूरिजम को बढ़ावा मिले लोग और लोगों की अवेडनेस बढ़ेग काशी बदल रहा है काशी सवर रहा है और इन सब के बीच काशी को लेकर प्रधानमंत्री मोदी का जो संकल्प था वो भी पूरा होता हुआ नजर आ रहा है आपको याद होगा साल 2014 के लोगसभा चुनावों के बाद सत्ता में आए पीएम मोदी ने वारनसी के लोगों से एक वादा किया था उन्होंने कहा था कि बनारस शहर को जापान के क्योटो तीर्तिस्थल जैसा बना देंगे और आज ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है बनारस की बढ़ती खूबसूर्ती ने परटकों को अपनी तरफ और भी ज्यादा खीचने का काम किया है एक तरफ बनारस में फोट एर बलून उडान भर रहा था तो वहीं दूसरी तरफ एडवांस बुकिंग के लिए भी लोग कतार में नजर आए कई लोगों को तो टिकेट ही नहीं मिला काशी वासी टिकेट नहीं मिलने से खासा परिशान नजर आए और इस दौरान प्रधानमंतरी मोदी से अपील भी की क्या कुछ कहा उन्होंने चली आपको सुनवाते है एत्वाओर माली कि अरे आपको टिकरण लेका टिकरण मिले ना करल आपको ने पाड़ी से पुचा अरे अदम ना जारा अदम मास तरल भी आ सबरॉट अश्रम अच अबचा लगाल लाव दाने आपूरा गुवारा गुवारा सबॉट न्याव अज्वारा गुवादा छलो बुकिंगे ना मिलल यहां स्पूल यहां इता हम चाहिए हमें इसा चला दा तीन सफ पैसट दिन मजा जी बनारत वासिन का मजा जी बहुत जरूरी है अब इसका टिकट भी फिलाल नहीं मिल पा रहा है और अपने अंदाज में नहां लुक यह दिख रहा है और पर्याटन भी भाग कोई इसको चाहिए कि अल लेड़ी चालू कर देने के लिए कम से कम पर्मानेंट चालू कर देना चाहिए कंसे कम लोग देखते बनारस का जो उठान हुआ है मोदी जी के तहट उसके तहट देखते कि क्या-क्या इसमें दिख रहा है सामने चुनाव भी है इसलिए इसको पर्मानेंट चालू भी कर देना चाहिए नहीं इसके पहले तो कभी नहीं मिला था हाँ अपने अंदाज में तो यह बिल्कुल नया चीज है और इसको 100% नए लूप में देख भी रहे हैं लोग यह हॉट एर बलून शहर की चारो जगहों पर रुकेगा बिल्डव स्पोर्ट्स ग्राउंड डोम्री शी एचेस स्पोर्ट्स ग्राउंड और सिग्रा स्टेडिया यह बलून रोज सुभा उलान भरेंगे चलिए आपको इससे जुड़िये कुछ खासियत बताते हैं बलून शो में 11 हॉट एर बलून्स शामिल किये गए हैं बलून्स 45 मिनट की राइड लेंगे राइड पूरी तरह से सुरक्षित होगी सभी स्टेशन्स एक दूसरे के साथ कोडिनेट करेंगे 1000 फीट की उचाई से काशी की खूपसूरती नजर आएगे बलून 1000 फीट की उचाई तक लोगों को लेकर जाएगा बलून के अंदर से पूरी काशी आप देख सकें एक बलून में एक साथ 30 लोग उडान भर सकें हॉट एर बलून उडाने के लिए 8 पाइलेट्स बुलाए गए हैं जिनमें से 7 विदेशी पाइलेट है प्रतेक व्यक्ति को इसके लिए 500 रुपे का भुकतान करना होगा बता दे विदेशों से आए पाइलेट और क्रू में पॉलन भी महादेव की नगरी काशी और प्रधानमंत्री मोदी का संसदिय शेत्र इसके मुरीद हो गई है याता खुमा नाम की अंग्रेज महिला पाइलेट ने तो काशी की खुबसूरती की जम कर तारीफ की चलिए आपको बताते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा प्रधा, फिको नहीं के अखुमाग dobrze प्रधा , प्रधा की जम क्या भी खवस्टी का भी बतात्र शवस्टल, जा ड़ी को प्रधा का कर प्रधा के लिए, झाओ कि भी, हो अबस्टल बता हैं उन्हों बतात्र के रेशकों के लिए ऌन्हें विश्वनार एंद गंगा एंगा एंगाट या येस आई वस लोग एंद पिक्टर एंद आप इसी बात से लगा सकते हैं कि टिकेट बिक्री शुरू होने के करीब तीन घंटे के अंदर ही सारे के सारे 800 टिकेट बिग गए इससे परिटन विभाग को तीन घंटे में 4 लाख र और प्रधानमंत्री मोधी के संसर्य शेत्र वारनसी में हैं तो इस पल का आनन जरूर ले और अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वारनसी से सौरब श्रिवास्तव की रिपोर्ट